हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। fitter friends में आप सभी का मैं आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें, साथ ही ऑल नोटिफिकेशन पे जरूर क्लिक करें, जिससे मैं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिलते रहें। दोस्तों, अपना चैनल है वो सबसे अलग चैनल है और आपको यहाँ पे सारे टेक्निकल फिटर्स के क्वेश्चन सीखने को मिलेंगे, साथ ही अलग से वीडियो मिलेंगे। अगर आपको कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट्स में भी लिख सकते हैं। तो अभी तक हमने fitter ke मोस्ट इंपोर्टेंट question के बारे में पढ़ते जा रहे हैं, जिसके मैंने दस वीडियो बना चुका हूं। दोस्तों, आप अगर इन वीडियो को नहीं देखे तो मैं उनके लिंक भी यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा। अगर आप लिंक नहीं देखना चाह रहे हो, आप सीधा ही मेरे चैनल को देखना चाह रहे हैं तो आप मेरे चैनल पर क्लिक करके भी आप उनको आसानी से देख सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन, जिसका नंबर है 152 नंबर। धातु काटने की प्रक्रिया में टूल को वर्क सरफेस से रखने से कैसे रोक सकते हैं? लिप कोण को घटाकर, रे कोण को बढ़ाकर, क्लियरेंस कोण को बढ़ाकर या टूल वेज के कोण को बढ़ाकर। तो जब भी अपन धातु को किसी रगड़ने से बचाना है तो अपन को क्लियरेंस कोण बढ़ाना होगा, तो इसका राइट आंसर होगा क्लियरेंस कोण को बढ़ाकर। फिर धातु की उस प्रॉपर्टी का नाम बताएं जो शॉक या इम्पैक्ट को सहन कर सके, यानी धातु का उस गुण का नाम बताना है जब किसी धातु पर अचानक चोट पड़ती है तो उसको झटका सहन करने की क्षमता रखता हो, तो उस आपको उस धातु के उस मैकेनिकल गुण का नाम बताना, तो वो आपका गुण होता है टफनेस। टफनेस जब रहेगी तो धातु पर कितनी अचानक चोट पड़ जाए उसको झेल लेगा, टूटेगा नहीं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, कौन सा पार्ट मेजरिंग फेस है जो बाहरी माइक्रोमीटर के फ्रेम में फिट होता है, यानी कौन सा पार्ट है जो मेजरिंग फेस है और बाहरी माइक्रोमीटर के फ्रेम में फिट होता है। आंसर माइक्रोमीटर पर लगने वाला बाहरी पार्ट्स, तो ये तो होता है हमेशा anvil. Is right answer for this question. Micrometer, इस माइक्रोमीटर का आपका चित्र देख लीजिए और इसका आपको नाम बताना है कि ये कौन सा माइक्रोमीटर है। तो ये आप देख रहे हैं, ये, आ, होता है आपका डेप्थ माइक्रोमीटर, तो इसका राइट आंसर होगा डेप्थ माइक्रोमीटर। ठीक है, फिर मशीन स्पिंडल पर ड्रिल चक को कैसे पकड़ा जाता है, यानी मशीन स्पिंडल जब आप ड्रिल चक को लगाओगे, बेंच जो ड्रिलिंग मशीन होती है उस पर आप जब ड्रिल चक को लगाते हैं तो उस पर पकड़ने के लिए हमेशा आर्बर का यूज़ किया जाता है। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आया, पूछा भी गया था, आप इस क्वेश्चन का जरूर याद रख लें, आर्बर होता है। ठीक है, फिर है कौन सी ड्रिलिंग मशीन में स्पिंडल हेड के कॉलम के पास और दूर करा जा सकता है, यानी उस ड्रिलिंग मशीन का नाम बताएं जिसमें स्पिंडल हेड को कॉलम के पास भी लाया जा सकता है और उससे दूर भी किया जा सकता है। तो वो ड्रिलिंग मशीन होगी pillar drilling machine, gang drilling machine, radial drilling machine या संवेदनशील बेंच ड्रिलिंग मशीन। तो ये होगी रेडियल ड्रिलिंग मशीन। ठीक है, आंसर होगा इसमें हेड को पास और दूर किया जा सकता है। फिर है स्क्रू थ्रेड क्रेस्ट और रूट का राउंड किया, कौन सी थ्रेड होती है इसमें क्रेस्ट और रूट दोनों को राउंड किया जाता है, तो वो थ्रेड होगी आपकी बी एस डब्ल्यू थ्रेड। इसमें क्रेस्ट और रूट दोनों को और राउंड करके बनाया जाता है। फिर इस टेप रेंच का आपको नाम बताइए, ये चित्र देख लीजिए, इस टेप रेंच का नाम क्या है, तो आपके सामने दे रहा हूँ box type, solid type, T handle type, adjustable type. तो ये सॉलिड टाइप का टेप रेंच होगा, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो बी होगा, जो होगा सॉलिड टाइप टेप रेंच। ठीक है, ये आंसर इसका राइट आंसर होगा। फिर अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं अपन, टेप ड्रिल साइज की गणना करने का सूत्र क्या है। टेप ड्रिल साइज की गणना करने का जो सूत्र होता है वो होता है आपका आ, ये होगा इसका ए आंसर, ए वाला इज राइट आंसर होगा। तो आप tape size, tape drill size, major dia minus two into गहराई से आप इसका निकाल सकते हैं। ये क्वेश्चन आप याद रख लीजिए, आपके हमेशा काम में, काम में आने वाला क्वेश्चन है। फिर है गतिविधि ड्रिलिंग करते समय ड्रिल बिट पे अत्यधिक आवाज़ आने का आ, कारण पूछेंगे यहाँ पे कि इसमें अत्यधिक आवाज़ और घिसने का कारण क्या बनती है। तो जब भी आप ड्रिल मशीन धीरे धीरे बहुत काम करेंगे तो बहुत धीमी गति से फीड देंगे, तब उसमें ऐसे कारण बनते हैं जो घिसता भी ज़्यादा है और आवाज़ भी अधिक करता है। तो आप एक लिमिट में रहती है वो फीड देते हुए आप दांतों पे कटिंग का कार्य कर सकते हैं। इंच ग्रेजुएशन साथ वाले वर्नियर के लिए रीडिंग क्या होगी, इसमें आप देख लीजिए कितने इंच को पार किया है वर्नियर कैलिपर में। आ, दोस्तों सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा, इसका मैंने वीडियो भी अलग से बनाया है, तो आप मेरे चैनल पे जाके इस वीडियो को भी देख सकते हैं। मैं इसके लिंक भी इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जिससे आपको इसको पढ़ना आसानी से आ जाएगा। ठीक है, तो मैं पढ़ देता हूँ कितना है इसकी। एक इंच पार कर गई, फिर इसके नौवां डिवीजन पार कर गया, एक सब डिवीजन नौ सब डिवीजन पार कर गए, गुणा हो गया जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन से और नौवीं लाइन मिल रही है तो इसका लिस्ट काउंट से गुणा कर देते हैं। तो इसका जो राइट आंसर आया है अपने यहाँ पे, तो वो होगा इसका राइट आंसर, राइट आंसर आया one point four five nine is right answer for this question. ठीक है, फिर नब्बे डिग्री पैंतालीस डिग्री सेट के किस भाग का उपयोग, यानी कॉमन सेट में नब्बे डिग्री और पैंतालीस डिग्री आप किस पार्ट के द्वारा चेक कर सकते हैं। तो रूल जिसमें चार पार्ट होते हैं, रूल होता है सेंटर्ड, स्क्वायर, प्रोट्रेक्टेड। तो एक इसमें एक स्क्वायर हेड एक ऐसा टूल है जिसके द्वारा आप नब्बे और नाइन्टी दोनों का कोण आसानी से चेक कर सकते हैं। ठीक है, ये सब मैंने वीडियो पीछे बनाया है, आप इनको देख के और अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं। एंगल प्लेट में रिब्स क्यों जाती है, यानी एंगल प्लेट होती है और उसके देखा होगा आप उसमें पीछे रिब्स दे दी जाती है, और रिब्स का कारण होता है इसको विकृत होने से बचाने के लिए, इसको मुड़ने से बचाने के लिए ही इसमें रिब्स का प्रयोग किया जाता है। ये क्वेश्चन पूछा गया बहुत बार एग्जाम में, तो आप इसको अच्छे से तैयार कर लें। फिर है इस बी ब्लॉक का पहचान आप कैसे करोगे, तो इस बी ब्लॉक के single level single groove V block, single level double groove V block और आपका double level single groove V block और डबल लेवल डबल ग्रूव और वी ब्लॉक। तो ये आपका होगा, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा double level single groove V block. ठीक है, इसका भी मैंने वीडियो बनाया, हमारे वीडियो में जाके इसको भी आसानी से देखकर रिवाइज कर सकते हैं। इसलिए कितनी परसेंट कार्बन फोर्ज की जा सकती है, यानी कितने परसेंट कार्बन तक स्टील को फोर्ज कर सकते हैं, तो वो होती है अप टू one point seven percent तक आप जब कार्बन होगी तो आप उसको फोर्जिंग कर सकते हैं, उसके ऊपर नहीं कर पाएंगे, ब्रिटल हो जाएगा फिर। ठीक है, फिर अगला क्वेश्चन, कास्ट आयरन में ड्रिलिंग के लिए किस कास्टिंग फ्लूइड, यानी जब भी आप कास्ट आयरन की ड्रिलिंग करते हैं तो कौन सा लुब्रिकेंट यूज़ करते हैं, कौन से कटिंग फ्लूइड यूज करते हैं। कास्ट आयरन की जब भी आप ड्रिलिंग कटिंग करते हैं तो उसको हमेशा ड्राई एयर जेट से का ही उपयोग किया जाता है, सूखा ही उसको एयर, सूखी एयर का उसमें प्रयोग किया जाता है। ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार पूछा गया, तो आप इसको अच्छे से तैयार कर लें, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, sixty one sixty eight red drilling machine में आ गया है रेड ड्रिलिंग, जिसमें पीछे पूछा था कि इस हेड को पास और दूर किया जा सकता है, तो इसमें चित्र देख लीजिए, ये वाला हिस्सा जो देख रहे हैं इसको इधर पास में भी लाया जा सकता है, इससे दूर भी किया जा सकता है इस स्पिंडल के। तो ये रेड ड्रिलिंग मशीन में इसमें इस पार्ट्स का नाम पूछा है, तो ये अपन पढ़ चुके हैं पहले, तो इसका जो पार्ट्स का नाम होगा वो होगा आपका स्पिंडल का हेड, इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। सिक्सटी वन सिक्सटी एट में होगा डी उत्तर इसका, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, यानी एच एस डी का व्यास चौबीस में काटने की गति तीस मीटर माइनस करने दूरी का आरपीएम चेन, यानी एन निकालना अपन को, उसका चक्कर निकालना, तो उसका एक सूत्र होता है कटिंग स्पीड बराबर होता है pi D N upon one thousand, ठीक है, ये होता है। तो इसमें आपको पाई का मान पता रहता है, डी दिया रहता है, एन भी दिया रह, नहीं दिया है इसमें, और कटिंग स्पीड दी है तो एन आप इधर रख के एक्सचेंज करके आप इसमें निकाल सकते हैं इसका, ठीक है। तो मैं इसका निकाल रहा हूँ, कितना आता है इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर जो आ रहा है अपने यहाँ पे मेरे वो आ रहा है चार सौ आर पी एम आ रहा है, ठीक है। फिर वन सेवेंटी नंबर क्वेश्चन पढ़ते हैं अपन कि क्या आंसर होगा उसका, कि छेद में रिवेट डालने के बाद प्लेटों को निकट डालने के लिए किसका प्रयोग है, यानी छेद में आप रिवेट डाल दी फिर दो प्लेटों के पास लाना है, तो ड्रिफ्ट का प्रयोग डोली का, रिवेट सेट का या कोकिंग टूल का, तो इसका राइट आंसर होगा रिवेट सेट। रिवेट सेट के द्वारा अपन दो प्लेटों को पास में ला सकते हैं, तो इसका राइट आंसर होगा सी रिवेट सेट। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, साथ इनको आप नोटबुक में जरूर नोट करें ताकि ये क्वेश्चन आपको तुरंत रिवाइज कर सके वीडियो ना देखते हुए, ठीक है। फिर दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।